आज की वीडियो में हम सीखेंगे किस तरीके से आप अगर कुछ भी लेने के लिए जाते हैं तो उसके प्राइस को आप अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं negotiation techniques के बारे में। एंड टू एंड ये वीडियो होने वाली है जो कि आपको कंप्लीट नेगोशिएशन के बारे में सिखाएगी। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी सेल्स के ऊपर, जो कि एक एंड टू एंड वीडियो थी सेल्स के ऊपर, जहां पर हमने बताया था अगर आप किसी को कुछ बेच रहे हैं तो किस तरीके से आप मैनिपुलेट कर सकते हैं। आज हम रिवर्स साइड की बात करने वाले हैं, अगर आप किसी से कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो किस तरीके से आप नेगोशिएट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सब्जी लेने की टेक्निक्स नहीं बताने वाला हूँ, यहाँ पर मैं आपको हाई लेवल business टॉक्स के बारे में बात करने वाला हूँ। अगर आप फंडिंग लेने के लिए जा रहे हैं, अगर कोई mergers acquisitions के बारे में बात कर रहे हैं, या फिर कोई बड़ी business डील कर रहे हैं, या फिर आपको अपनी कंपनी के लिए कोई प्रोडक्ट को खरीदना है किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से, आज हम इस सारी टेक्निक्स को डिटेल के अंदर समझेंगे कि नेगोशिएशन कैसे business ओनर्स की हेल्प कर सकता है। सबसे पहला क्वेश्चन निकल के आता है, नेगोशिएशन की जरूरत क्या है? भाई मेरे पास में एक गन है, मैं जाऊंगा लेने के लिए, माथे पे गन रख दूंगा, उसको कहूंगा भाई सस्ते में दे दे, वो दे देगा, हो गया काम। देखो नेगोशिएशन ना एक वन टाइम डील के ऊपर फोकस नहीं कर रहा है। हम अगर किसी से कोई चीज़ खरीदने के लिए जा रहे हैं तो हम एक्सपेक्ट करके बैठे हैं कि हम उससे बाद में भी काम करेंगे, वो बंदा हमारे पास बाद में भी आएगा, बाद में भी लाइफ के अंदर हमको हेल्प कर सकता है। business ओनर्स इसी तरीके से काम करते हैं। तो हम ऐसी नेगोशिएशन के बारे में बात करेंगे जो कि आपका रिलेशनशिप खराब नहीं करेगी, आपको प्रॉफिटेबिलिटी कमा के देगी जितनी ज़्यादा आप कमा सकते हो, और साथ में आपके लिए वैल्यू क्रिएशन भी होगी। मतलब दोनों पार्टीज को मदद होगी इस नेगोशिएशन डील से। सामने वाला अगर आपको कोई प्रोडक्ट बेचेगा तो उसको भी लगेगा कि हाँ एक अच्छी डील करी है, उसको भी सेटिस्फेक्शन महसूस होगी, और आप कुछ खरीदेंगे तो आपको भी होगी। नेगोशिएशन बेसिकली दो तरीके के होते हैं, एक होता है इंटीग्रेटेड, एक होता है डिस्ट्रीब्यूटिव। नाम से समझ में आ रहा है, इंटीग्रेटिव मतलब सबका साथ सबका विकास, हम सबको साथ में लेके चलते हैं, और डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब आप अलग मैं अलग, हम दोनों लड़ेंगे, जिसको बेटर मिलेगा वो मिलेगा। अब business के अंदर दोनों टाइप की नेगोशिएशंस चलती है। अगर हम चाहते हैं किसी के साथ में नेगोशिएट करना जहां पर हम चाहते हैं लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप रहे, अगर हम अपने business के लिए कोई वेंडर तलाश रहे हैं और उसके साथ में एक अच्छी डील करना चाहते हैं ताकि वो हमको अच्छे रेट के ऊपर लॉन्ग टर्म तक प्रोडक्ट दे, तो यहाँ पे हम चाहेंगे इंक्लूसिव डील करना, इंटीग्रेटेड डील करना। और अगर हम डिस्ट्रीब्यूटिव की बात करके चले तो यहाँ पर क्या हो रहा है, दो पार्टीज के बीच में आपस में लड़ाई हो रही है, दोनों अपना अपना सोच रहे हैं कि भाई मुझे जीतना है और दूसरे को जीतना है। नॉर्मली ये कॉम्पिटिशन्स के बीच में स्ट्रैटेजी यूज़ करी जाती है जहां पर हम लड़ते हैं उससे आगे निकलने के लिए। तो डिस्ट्रीब्यूटिव स्ट्रैटेजी क्या कह रही है, एक को जीतना है एक को हारना है। इंटीग्रेटिव क्या कह रही है, दोनों को जीतना है। मैं हमेशा से इस आइडियोलॉजी का रहा हूं कि एक को जीतने के लिए दूसरे को हारना जरूरी नहीं होता है, हमेशा विन विन क्रिएट हो सकता है। तो मेरा मेजर फोकस रहेगा इंटीग्रेटिव के ऊपर, जहां पर सबका साथ सबका विकास हो, सबकी जीत होनी चाहिए।
बहुत सारे लोगों को लगता है हमको कंपटीशन से आगे निकलना है, उनको पीछे कर देना है। मैं हमेशा से एक एग्जांपल देता हूँ, मान के चलते हैं जो भी आप business कर रहे हैं उसके अंदर आपका ट्वेंटी परसेंट मार्केट शेयर है पूरी इंडिया के अंदर, जहाँ पर भी आप काम कर रहे हैं। अब वो इंडस्ट्री सौ करोड़ की है। अब सौ करोड़ के अंदर आपका ट्वेंटी परसेंट मार्केट शेयर है, मतलब बीस करोड़ का आप रेवेन्यू कर रहे हो, हाइपोथेटिकली मान के चल रहे हैं। आपका कॉम्पिटिटर है वो भी बीस करोड़ का कर रहा है। अब आप क्या कोशिश कर रहे हो, उसका बीस खा के अपना तीस बना लो। मैं कहता हूँ क्यों ना आप दोनों मिल जाओ, जो आपकी मार्केट सौ करोड़ की है उसको पाँच सौ करोड़ कर दो। यहाँ पर आपके पास भी बीस परसेंट रहे, उसके पास भी बीस परसेंट रहे, बट आपका जो चंक होगा वो मार्केट से बड़ा हो गया। बट ये मेरे एथिक्स है, जरूरी नहीं है आपको इसका पालन करना है। Negotiation पे सीधा आते हैं, किस तरीके से Negotiation करना चाहिए। स्टेप वन, प्रिपरेशन। कभी भी Negotiation करने के लिए सीधा नहीं उतर जाना कि भाई आ जा मैं देख लूँगा। ये मम्मी नहीं है कि जो मार्केट के अंदर साड़ी लेने के लिए गई है, सब्जी लेने के लिए गई, भाई भैया इतने का तो बनेगा ही बनेगा, इतने का तो बनेगा ही बनेगा, और वो लेके आ जाती है। आपने भी कई बार अपनी लाइफ के अंदर एक्सपीरियंस किया होगा, आपकी मदर जब जाती है कोई शॉपिंग के लिए, वो बोलता है पाँच सौ रुपये, या आपकी मम्मी बोलती है सौ रुपये, और एट लास्ट वो सौ रुपये के लेके भी आ जाती है प्रोडक्ट। आप सोचते हो भाई इस लेवल का Negotiation कैसे हो सकता है। अब उन्होंने प्रिपेयर किया या नहीं किया? प्रिपेयर किया। उनको पहले से ही पता है प्रोडक्ट का प्राइस कितना है, उनको पहले से ही पता है कि कितना नेगोशिएट हो सकता है। अगर हम business करने के लिए जा रहे हैं कि हमको ये चीज़ पता है कि हम इस लेवल पे रिसर्च करके बैठे हैं कि एक्चुअली वो कितने रुपए में हमको बेच सकता है, कितने रुपए तक रेट घट सकता है। पहली चीज़, हमको एक्चुअल प्रोडक्ट का प्राइस नहीं पता होता है। दूसरी चीज़, हमारा कम्युनिकेशन क्लियर नहीं होता है। अगर हम किसी से कोई चीज़ खरीदने के लिए जा रहे हैं, क्यों खरीदने के लिए जा रहे हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है और हमारी लिमिट क्या है। एग्जाम्पल के लिए आप किसी से कोई चीज़ खरीदने के लिए जा रहे हैं, उसने आपको कोट किया है पाँच सौ रुपये, हाइपोथेटिकली अगेन लेके चल रहा हूँ, और आपको पता है आपकी लिमिटेड चार सौ रुपये, चार सौ रुपये से ऊपर आप नहीं ले सकते। अगर वो चार सौ रुपये तक आ रहा है तो गुड, नहीं आ रहा तो आप कहीं और रास्ता तलाशोगे। ज़्यादातर लोग जब भी कोई डील के अंदर उतरते हैं तो वो सोचते हैं चल बात कर लेंगे, डिस्कस कर लेंगे, फिर देख लेंगे, जो कि एक राइट प्रोसीजर नहीं है।
चौदह साल digital marketing एजेंसी चलाने के बाद में मैंने उसको बेचा है और जो भी मैंने चीज़ें सीखी है उसको मैंने कोर्स के अंदर डॉक्यूमेंट किया है ताकि आप एक नेक्स्ट लेवल डिजिटल मार्केटर बन पाए। हमने आपके लिए कॉपी पेस्ट Strategies बनाई है जो आपको जस्ट फॉलो करनी है और आपका business स्केल होता चला जाएगा। आपको वो Secrets बताए हैं जो बड़ी-बड़ी एजेंसीज यूज करती है। हमने प्रोडक्ट टेस्टिंग के बारे में बात करी है, हमने फेसबुक एड्स के बारे में बात करी है, गूगल एड्स। हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको digital marketing के साथ में business का भी बहुत सारा कंटेंट मिलता है। जैसे रिसेंटली हमने एक ब्रांडिंग वर्कशॉप करी जहां पर मैंने अपनी जिंदगी की सारी marketing लर्निंग को डॉक्यूमेंट किया कि किस तरीके से साइकोलॉजी काम करती है, किस तरीके से ब्रांड्स बनाए जाते हैं। और ब्रांडिंग का मतलब लोगो डिजाइनिंग नहीं होता है। ऐसे ही हमारा कोर्स परफॉर्मेंस marketing के ऊपर भी है जहां पे हमने गूगल एड्स, फेसबुक एड्स, सारी चीजों को डिटेल के अंदर स्टडी किया है। मैं खाली एक टीचर नहीं हूं, मैं एक एजेंसी ओनर रह चुका हूँ जिसने मिलियंस ऑफ डॉलर के कैंपेन हैंडल करे हैं, जिसको एक्चुअली पता है इनसाइड ऑफ द इंडस्ट्री क्या चीज काम करती है, क्या चीज काम नहीं करती है। मैंने करोड़ों रुपए खराब करके वो स्ट्रेटजीज निकाली है जो कि काम करती है, जो कि आपको रिजल्ट दे सकती है। हमारे कोर्सेज पूरे एसओपीज के अंदर बने हुए हैं। Step one, step two, step three, step four, result आ गया। रिजल्ट नहीं आ रहा तो कैसे ऑप्टिमाइज करना है, कैसे उसको टेस्ट करना है, क्या क्या केपीआई को चेक करना है, सारी चीजों को डिटेल के अंदर हमने कोर्स के अंदर डाला है। और हाँ, आपको सारे एसओपीज भी दिए हैं जिसको आपको फॉलो करना है और आप रिजल्ट्स ला सकते हैं। पिछले सात आठ सालों के अंदर मैंने बीस हजार से ज्यादा डिजिटल मार्केटर्स बनाए हैं और मैं प्राउडली कह सकता हूँ बहुत सारे मेरे स्टूडेंट सक्सेसफुल एजेंसीज भी रन कर रहे हैं। हमारे कोर्सेज के अंदर आपको रिकॉर्डेड वीडियोस तो मिलेगी ही, साथ में लाइव वर्कशॉप्स का भी फायदा मिलेगा जहां पर आप मेरे से वन ऑन वन इंटरेक्ट कर सकते हैं। हम ऑफलाइन वर्कशॉप्स भी करते हैं जहां पर आप हमारे साथ आ सकते हैं और हमारे साथ ऑफलाइन इंटरेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ओवरसीज रहते हैं या फिर आप हमारी लोकेशन पे नहीं आ सकते, आपके लिए दूर पड़ता है, तो हम आपके लिए लाइव एक्सेस भी देते हैं जहां पर आप लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं हमसे ड्यूरिंग द वर्कशॉप. इसके साथ में आपको कम्युनिटी एक्सेस भी मिलता है जहां पर मैं पर्सनली आपके क्वेश्चंस के रिप्लाई करता हूं। आपकी जिस लेवल की क्वेरी हो उस लेवल की क्वेरी के मैं आपको आंसर देता हूं। तो ज्यादा मत सोचो, लिंक पे क्लिक करो और अपनी जिंदगी को ट्रांसफॉर्म करो।
तो अब मैं आपको ऐसी टेक्निक्स के बारे में बताता हूँ जो कि आपको एक एज देगी अगर आप नेगोशिएट करने के लिए जा रहे हो। सबसे पहली चीज़, आपको अपना बांटना पता होना चाहिए। अब ये बांटना क्या होता है? बांटना, अगर आप ये डील नहीं करते तो आपके पास में क्या ऑल्टरनेटिव है उसके अलावा। एग्जाम्पल के लिए मैं एक बंदे से डील करने के लिए गया हूँ और मैं उसके साथ में दबा के नेगोशिएट कर रहा हूँ। अगर ये वाली डील नहीं होती तो मेरे पास दूसरा सप्लायर है जो कि मुझे इतने रुपए में देने के लिए तैयार है। अगर मैं एक एक्स प्रोडक्ट ले रहा हूँ सौ रुपये का, जो कि मुझे लगता है सौ रुपये का मिलना चाहिए, मेरा जो सामने वाली पार्टी है वो कह रही है एक सौ दस की ही दूंगा, एक सौ दस की ही दूंगी, बट एक ऑल्टरनेटिव है मेरे पास में जो कि मुझे एक सौ दो रुपये का दे सकता है, तो क्यों ना मैं उसके साथ लड़ूं और मैं उसको सौ रुपये में या सौ रुपये से नीचे एग्री करने की कोशिश करूं, क्योंकि मुझे पता है एक सौ दो वाला तो बंदा मेरे पास में बैठा है। हमारा केमिकल का भी काम है, तो मैंने अपने पापा के साथ ये वाली चीज़ देखी है। तो वो क्या करते हैं, तीन चार लोगों को इकट्ठा फ़ोन करते हैं प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। हमारा फूड का केमिकल का काम है, तो क्या करते हैं, एक पार्टी से पूछेंगे इसका रेट कितना आ रहा है, वो कहेगा इतने रुपये, ठीक है। दूसरे से बात करेंगे इतना, इसका रेट कितना आ रहा है, इतने रुपये। तीसरे से बात करेंगे इसका रेट कितना आ रहा है, इतने रुपये। अब क्या करेंगे वो तीनों को एक दूसरे के रेट के बारे में बात करेंगे, क्या वो तो इतने का दे रहा है, आप भी इतने का दो और मेरे को नक्की करो, ख़त्म करो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आप नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे हो दूसरे का नाम यूज़ करके या दूसरे की अथॉरिटी यूज़ करके। ज़रूरी नहीं है आपको उनका नाम यूज़ करना है, बट आपको अपना बांटना पता होना चाहिए कि अगर वो मेरे से डील नहीं होती है तो मेरे पास में एक ऑल्टरनेटिव खड़ा है।
क्या हम कभी भी नेगोशिएशन में उतरते हैं, हमको अपना बांटना पता होता है, हमको ऑल्टरनेटिव पता होता है, हम तो कहते हैं चल लेने चलते हैं यार, ले लेंगे यार, नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, ले क्या मिल गया। बांटना का सबसे अच्छी चीज़ क्या है, आपको लेवरेज मिलती है। आप सामने वाले से डिस्कस कर सकते हो, भाई मेरे पास में ये ऑल्टरनेटिव्स पड़े हैं, अगर आप नहीं दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पास में कुछ और है। अगर वो आपसे डील करना चाहेगा तो आपके नेगोशिएशन टर्म्स के ऊपर वो एग्री करेगा। दूसरा, आपको आपके डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के अंदर कॉन्फिडेंस देता है। आपको कॉन्फिडेंस होता है कि अगर ये डील नहीं हुई तो मेरे पास में दूसरी चीज़ तो है ही। और तीसरा, आपको अनसर्टेनिटी से बचाता है। कल को वो डील नहीं होती है, कुछ भी सीन होता है, तो मेरे पास में ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। अब कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा भाई बांटना को थोड़ा सा ढंग से एक्सप्लेन करो, किस तरीके से अपना बांटना ढूंढना चाहिए। सबसे पहली चीज़, आप मार्केट में ऑल्टरनेटिव्स ढूंढने की तरफ जाओ। जो भी आप डील करना चाह रहे हो उसके ऑल्टरनेटिव्स आपके पास में अभी क्या-क्या है, उसको प्रॉपर तरीके से रिसर्च करो। और रिसर्च के अंदर जो भी आप ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हो एक्शनेबल होना चाहिए, आप उसके ऊपर काम कर सको, और रियलिस्टिक होना चाहिए। ऑल्टरनेटिव, अगर मैं एक यूट्यूब चैनल को ग्रो करना चाहता हूँ, उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कोलैबोरेट कर सकता हूँ। अब ठीक है, अगर कोई बड़ा क्रिएटर मेरे साथ नहीं करेगा तो मोदी जी तो है ही, मैं उनके साथ में कोलैबोरेट कर लूँगा। <laughs> एक्शनेबल है, <laughs> कर सकता हूँ मैं, नहीं कर सकता ना। तो जो चीज़ पॉसिबल है, पहली बात तो उसको लिस्ट डाउन करना है जो आपके लिए है। दूसरा, आपको जो आपके पास में ऑल्टरनेटिव्स है, मैं आपको कहूँगा कम से कम पाँच से छः ऑल्टरनेटिव्स आपके पास होने चाहिए अगर आप बांटना डिसाइड करने का प्लान कर रहे हो। उसके बाद में जो आपके पास में ऑल्टरनेटिव्स है उसमें से बेस्ट ऑल्टरनेटिव ढूंढने की कोशिश करो। तो यहाँ पे हम दो मेजर चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे, फिजिबिलिटी एंड डिजायरेबिलिटी। ये चीज़ को मैं एग्जीक्यूट कर सकता हूँ या फिर नहीं कर सकता, ये मेरे लिए डिजायरेबल रिजल्ट आके देगा या नहीं देगा। मतलब हम बात कर रहे हैं आउटकम, टाइम और कॉस्ट। मेजरली इन तीन पैरामीटर्स के ऊपर हम जज कर रहे हैं ऑल्टरनेटिव्स को। उसके बाद में जितने भी हमारे पास ऑल्टरनेटिव्स है उसमें से बेस्ट ऑल्टरनेटिव ढूंढेंगे बेस्ड ऑन ये तीन क्राइटेरिया। आपके business के लिए या आपकी डील के लिए और भी फैक्टर्स हो सकते हैं, बट आपको डिसाइड करना है कि आपके लिए क्या है। जैसे एग्जांपल के लिए बहुत सारी कंपनीज के अंदर डिलीवरी टाइम भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, जहाँ पर वो आउटकम के अंदर डिजायरेबिलिटी के अंदर ये भी कह सकते हैं कि भाई एक बंदा हमको पंद्रह दिन में डिलीवर करके दे रहा है, एक हमको तीन दिन में डिलीवर करके दे रहा है, तो तीन वाला हमारे लिए ज़्यादा फेवरेबल है, चाहे हमारे लिए कॉस्ट ज़्यादा लग रही हो। तो यहाँ पे एक रियल लाइफ एग्जांपल लेके चलते हैं। मान के चलते हैं आपके business के अंदर करंटली एक सप्लायर है जो कि आपको प्रोडक्ट सप्लाई करता है। अब आपका सब कुछ सही चल रहा है, अब आपको लगता है कि चलो लेट्स नेगोशिएट फर्दर, क्या हम कुछ और नेगोशिएट कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। तो आप क्या कर रहे हो, अपने बाटना ऑल्टरनेटिव्स को तलाश कर रहे हो। तो आपके पास में दो सप्लायर्स और निकल के आते हैं। एक सप्लायर जो आपको बंदा बेच रहा है जिस प्रोडक्ट के ऊपर, उससे थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेंसिव है, पर वो ऑलमोस्ट बहुत जल्दी डिलीवर कर रहा है। जो आपका करंट बंदा है वो सात दिन के अंदर डिलीवर करता है और मान के चलते हैं सौ रुपये लेता है आपसे। दूसरे वाला बंदा आपसे एक सौ दो, एक सौ तीन रुपये ले रहा है, पर वो एक दो दिन के अंदर ही डिलीवर कर देता है।
आपके उसके अंदर पेमेंट टर्म्स भी अलग होती है। वो कहता है भाई तीन महीने का उधार चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर जो अभी करंट वाला बंदा है वो आपको पंद्रह दिन से ऊपर का उधार नहीं देता है। अब यहाँ पे एक और ऑल्टरनेटिव भी मान के चलते हैं, एक ऐसा वेंडर है जो कि आपको करंट रेट से भी कम रेट के अंदर सेम डिलीवरी टाइम के अंदर प्रोडक्ट देने के लिए तैयार है, बट वो वॉल्यूम ज़्यादा मांग रहा है। वो कह रहा है आप जितना प्रोडक्ट लेते हो उससे ज़्यादा वॉल्यूम लो, मैं आपको कम रेट के अंदर जल्दी डिलीवर भी कर दूंगा, आपको जो, जो टर्म्स चाहिए वो दूंगा, और आपको करंट पेमेंट टर्म्स में भी ऑपरेट करके दे रहा है, पंद्रह दिन के अंदर ही आपको उधार दे रहा है। तो अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम अपने इवेल्युएट कर रहे हैं सारे के सारे ऑप्शंस को। तो जो सबसे पहला हमारे पास में सप्लायर था उसके साथ में क्या हो रहा है, वो हमसे थोड़ा सा ज़्यादा पैसा ले रहा है, मतलब हमारे मार्जिन्स कम हो रहे, बट हमको डिलीवरी टाइम फास्ट करके दे रहा है। दिस मीन्स हमारे कस्टमर खुश रहेंगे। अगर हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है तो हमको शायद अपनी इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा स्टोर नहीं करनी पड़ेगी, हम कम इन्वेंट्री स्पेस के अंदर भी काम कर सकते हैं। साथ में हमको पेमेंट टर्म्स का भी फ़ायदा मिल रहा है कि हमको जल्दी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे को देखते हैं, दूसरे में क्या हो रहा है, यहाँ पर वो हमको कह रहा है भाई रेट तो कम दे दूंगा, मतलब हमारे मार्जिन्स तो हेल्दी हो जाएंगे, बट हमको इन्वेंट्री ज़्यादा खरीदनी पड़ेगी, मतलब हमको अपनी स्पेस यूटिलाइजेशन ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम खुद सोचेंगे कि हमारे पास स्पेस है रखने के लिए, क्या हमारा प्रोडक्ट जो हम खरीदने का सोच रहे हैं उसको अगर हम स्टोर करके रखेंगे तो हमारे लिए वो फ़ायदेमंद है या फिर नहीं, क्योंकि केस टू केस मैटर करेगा। तो मान के चलते हैं हमारे पास में गोदाम खाली पड़ा है, तो हाँ हमारे लिए बढ़िया है, हम गोदाम में रख लेंगे माल, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपने वेंडर के पास में जाएंगे और उसको बताएंगे कि भाई हमारे पास में करंटली एक सप्लायर आया है, वो हमको ऑप्शन दे रहा है सेम आपकी टर्म्स के ऊपर, बट कम रेट दे रहा है। हम उसको ये नहीं बोलेंगे कि वो कह रहा है क्वांटिटी ज़्यादा ले लो, हम कहेंगे कि भाई वो सेम रेट दे रहा है, आपसे कम रेट दे रहा है और इस टर्म्स के अंदर दे रहा है। हम चाहते हैं आपसे जुड़े रहने का, क्या आप हमको वही सेम प्राइस मैच करके दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते? उस बात ख़त्म। अब आपको पता है ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, वो डील नहीं देगा, नहीं देगा तो आपके पास में ऑल्टरनेटिव है, आप वहाँ पे जा सकते हैं, या फिर आपको करंट वेंडर के साथ ही काम करना है, आपको वहाँ पे नहीं जाना, कोई फ़र्क पड़ रहा है क्या? आपने बस बोल के देखा, अगर आपका रेट कम होता है, दो एक दो परसेंट का मार्जिन का फ़र्क पड़ता है, तो प्रॉब्लम क्या है? तो बांटना का ये फ़ायदा होता है। तो बहुत सारे लोग जब भी नेगोशिएशन के अंदर जाते हैं तो बांटना अपना देख के नहीं जाते हैं। अगर आप नौकरी लेने के लिए जा रहे हैं तो आपका बांटना क्या होगा? बहुत सारे आपने एम्प्लॉयज़ को देखा होगा, वो ऑफर लेटर्स मल्टीपल इकट्ठे कर लेते हैं। तो जब मैं एमबीए कर रहा था, मेरे पास में मल्टीपल ऑफर लेटर्स थे, तो मैं नेगोशिएट कर पाता था और मेरे पास में एक अलग कॉन्फिडेंस भी होता था इंटरव्यू देते वक्त। बहुत बार मुझे लोग बोलते थे कि भाई तू इंटरव्यू में कुछ भी बोल के आ जाता है, वो ये कह रहे हो तू उनके एंटी बोल के आ रहा है तो भी तेरा सिलेक्शन हो रहा है। मैं इंटरव्यू में गया एमबीए के, जो मैं प्री प्लेस हुआ, तो उन्होंने मुझे बोला कि why should we hire you.
हम्म।
मैं बात करो सर, मैं कहा मैं तो सीखने के लिए आऊँ, आप सिखाओगे मैं करूँगा, मजा आएगा, दोनों को मजा आएगा, दोनों ग्रो करेंगे। कहता फिर जब मजा आना बंद हो जाएगा छोड़ देगा? मैं कहा हाँ छोड़ दूँगा। वो क्या होता था, मेरे पास में बाटनाज होते थे, मेरे पास में पहले से ऑल्टरनेटिव्स होते थे। तो आप अपनी हर लाइफ के हर एक नेगोशिएशन प्रोसेस के अंदर अगर बांटना लेके जाते हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है, आपका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस बहुत बेहतर हो जाता है। अब बांटना के बाद में क्या करना है, अब हमको एक थॉरो रिसर्च करनी है जो भी हमारा सप्लायर है उसके रिगार्डिंग। यहाँ पे मैं हाइपोथेटिकली मान के चल रहा हूँ, अपने एग्जिस्टिंग बंदे से नेगोशिएट नहीं कर रहे हैं, हम किसी नई पार्टी को ऑनबोर्ड करने का प्लान कर रहे हैं या फिर नई पार्टी के साथ में डील करने का प्लान कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम उनको पूरा पूरा स्कैन करने वाले हैं हर लेवल के ऊपर। यहाँ पे हम बात करके चल रहे हैं मार्केट रिपोर्ट्स की, उनकी वेबसाइट का ट्रैफिक, जो भी रेलेवेंट डेटा निकल के आ रहा है आपके पास, स्वॉट एनालिसिस करो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखो उनकी, उनके पास रिकॉर्ड चेक करो, उनका जो करंट वेंडर सप्लायर्स है, जैसे कि मान के चलो अ, मैं मैन्युफैक्चरिंग सेटअप एक कंपनी चला रहा हूँ और मुझे किसी से प्रोडक्ट खरीदना है, तो उस सप्लायर से और भी लोग खरीद रहे होंगे, मैं उन लोगों से बात कर सकता हूँ, उन लोगों का क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। तो ये पूरी पूरी आर एन डी करके मुझे एक बार रिसर्च करनी है कि भाई वो बंदे हैं क्या। अभी रिसेंटली मैं एक वेब सीरीज़ देख रहा था सूट्स, सूट्स के अंदर भी ये एक चीज़ होती थी नेगोशिएशन के टाइम पे, जहाँ पर वो आर एन डी करके रखते थे एक सामने वाली पार्टी के ऊपर कि उसने क्या गलत किया है क्या नहीं गलत किया, उसकी पूरी हिस्ट्री उठा लेते थे। तो यहाँ पे आपको एक रिसर्चर चाहिए, आप खुद भी हो सकते हो या फिर आपको एक रिसर्चर चाहिए जो कि आपको ढंग से रिसर्च करके दे कि भाई ये जो ब्रांड है, ये जो भी आपका वेंडर है वो कैसा है। उसके बाद आपको अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव को डिसाइड करना है कि भाई ये जो नेगोशिएशन मैं डील कर रहा हूँ इसके अंदर क्या विन विन सिचुएशन देखनी है या फिर मुझे जीतना जरूरी है, सामने वाला हारे या बर्बाद हो मुझे कोई लेना देना नहीं है, मैं फाइन प्रिंट्स में कुछ चीज़ छुपा लूँगा बट मैं सही होने वाला हूँ। ऑब्जेक्टिव भी हमको डिसाइड करके रखने हैं कि हम जो नेगोशिएशन कर रहे हैं वो किस रेट तक कर सकते हैं, कहाँ तक हम जा सकते हैं, हमारी क्या लिमिट्स है वगैरह वगैरह, और हमारे बांटना के कंपैरिजन में हम कहाँ तक जा सकते हैं। अगर आप मुझसे पूछोगे सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है, तो मुझे ऐसा लगता है जो प्रिपरेशन है ना, जो रिसर्च है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है नेगोशिएशन के अंदर। आपकी मम्मी मार्केट में जाती है और वो इतना बढ़िया नेगोशिएट इसलिए कर लेती है क्योंकि उनका रिसर्च बहुत स्ट्रांग है, उनको पता है वो प्रोडक्ट का एक्चुअल प्राइस कहाँ तक जाएगा। अगर आप उनको लैपटॉप ले जाने के लिए लेके जाओगे या कोई इलेक्ट्रॉनिक या कंप्यूटर लेने जाने के लिए जाओगे जहाँ पर उनको पता नहीं है उसका एक्चुअल प्राइस क्या है ना, तो वो नेगोशिएट नहीं कर पाएगी। हमेशा याद रखना, जहाँ पर उनको नॉलेज होगी ना वहाँ पे वो इस लेवल का नेगोशिएट करेगी, आपको खुद शर्म आने लग जाएगा भाई क्या चल रहा है। नेगोशिएशन के अंदर अगर आपके ऑब्जेक्टिव्स, आपकी लिमिट क्लियर होती है नेगोशिएशन से पहले, तो फेलियर के चांसेस कम हो जाते हैं। और अगर आपके पास में बांटना होता है तो आपको सुपर पावर प्रोवाइड करके देता है जिसमें आप अपने नेगोशिएशन को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं।
तो चलो अब बात करते हैं एक्चुअल साइकोलॉजिकल टेक्निक्स के बारे में नेगोशिएशन प्रोसेस में जो आपकी एक्चुअली मदद कर सकती है। अभी तक जो भी हमने बात करी है वो आपकी रिसर्च थी, आपका डेटा था, और जो अब मैं आगे बताने वाला हूँ वो आपके स्किल्स है, जो शायद हो सकता है आपको वीडियो देखने से भी ना आए, आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी, पर जैसे जैसे आप नेगोशिएट करते रहोगे, जैसे जैसे आप प्रो होते चले जाओगे, तो आपकी ये स्किल्स इंप्रूव होते चले जाएगी। सबसे पहले आता है यहाँ पे ethos, pathos and logos. Ethos का मतलब है क्रेडिबिलिटी। लोग आपको क्रेडिबल समझेंगे तभी आपसे वो डील करना चाहेंगे। हम कभी किसी पे भरोसा करते हैं ना, तभी वो सेल्स प्रोसेस कंप्लीट हो पाता है। तो अगर आप किसी के साथ में डील कर रहे हो, अगर हम कोऑपरेटिव नेगोशिएशन की बात करके चल रहे हैं तो हम विन विन की बात कर रहे हैं। हम सोच रहे हैं कि अगर हम उसके साथ काम करेंगे तो उसके लिए भी वैल्यू क्रिएशन होनी चाहिए, उसकी भी मदद होनी चाहिए। जो भी चीज़ें हो रही है वो कोलैबोरेटिव तरीके से हो रही है। तो अगर हम अपने आप को क्रेडिबल पोर्ट्रे करते हैं तो हमको एक नेक्स्ट लेवल एज मिलता है। तो ethos को दिखाने के लिए क्या कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़, हम क्लियर रहे, हम जो भी बोल रहे हैं सीधा टू द पॉइंट बोले कि भाई ये चीज़ होगी, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। हम अपनी पास्ट सक्सेस दिखा सकते हैं। अगर हम किसी को कुछ बेचने के लिए जा रहे हैं, कोई भी डील कर रहे हैं जहाँ पर हम अपने आप को बेचना चाहते हैं, हम दिखा सकते हैं हमारा पास्ट एक्सपीरियंस कैसा है, हमारे जो क्लाइंट्स हैं वो हमसे कितने सेटिस्फाइड है, टेस्टिमोनियल्स दिखा सकते हैं, या फिर कोई भी ऐसा क्रेडिबल सोर्स या कोई भी क्रेडिबल डेटा जिसकी वजह से एक ट्रस्ट वर्दीनेस इंप्रूव हो। और अगर ट्रस्ट की बात करके चलूँ तो भाई ऐसे प्रोमिसेस नहीं करने जिसको आप नहीं निभा सकते। सामने वाला भी बेवकूफ़ नहीं बैठा, वो भी business चला रहा है, तो झूठे वादे नहीं करने हैं। इसमें अगली चीज़ आती है pathos. Pathos का मतलब है इमोशन। अभी तक जो हमने बात करी है वो सारी की सारी लॉजिकल बात करी है, इमोशंस के बारे में बात नहीं करी है। एक्चुअली अगर सेल्स वाली वीडियो आपने देखी है तो उसमें मैंने बताया था जो भी सेल्स प्रोसेस होता है वो इमोशनली होता है। अगर हम कोई चीज़ खरीदते हैं, हमको लगता है हमने लॉजिकली खरीदा है, बट कहीं ना कहीं वो इमोशन बैक्ड होता है। हम दुनिया को दिखाने के लिए, अपने आप को अच्छा फील कराने के लिए या किसी इमोशन को सेटिस्फाई करने के लिए वो चीज़ ले रहे होते हैं। हमारे पास में बेटर ऑल्टरनेटिव्स भी होते हैं जो शायद सस्ते भी होते हैं, पर हम पैसे ज़्यादा खर्च करते हैं। तो इमोशन एक ना बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी सेल्स प्रोसेस के अंदर। तो नेगोशिएशन सेल्स का एक छोटा सा पार्ट ही है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें बताना चाहूँगा, इन तीन चीज़ों को आपको मास्टर करना है अगर आप इमोशनली अच्छे होना चाहते हो। पहली चीज़ स्टोरी टेलिंग। हमेशा स्टोरीज बनाओ। स्टोरीज खुद से नहीं बनानी है, आपको ढूंढ के निकालनी है सामने वाले के लिए। रिलेटेबल स्टोरीज क्या होती है। अगर आप कभी साड़ी की दुकान पे गए होगे अपनी मम्मी के साथ में, कहीं पे भी बचपन के अंदर कहीं पे देखा होगा, तो आपने एक चीज़ देखी होगी कि वो लोग ना रिश्तेदारी निकाल लेते थे। आप कहाँ से हो? अच्छा मेरे मासा जी भी वहीं से है, वो भी ऐसा करते हैं, अच्छा बढ़िया बढ़िया। तो वो जो रिश्तेदारी निकाल रहे हैं, वो जो कहानियाँ डाल रहे हैं, मेरे घर में भी ऐसा हुआ था, वो इमोशनल कनेक्ट बनाने के तरीके होते हैं।
कई बार मैं अपनी business न्यूज़ जब डेली डालता हूँ तो वहाँ पर मैं ना अपनी इमोशनल स्टोरीज बताता रहता हूँ कि यार आज मैंने ये किया, आज मैंने ऐसा किया, इसके साथ में ऐसा हो गया, उसके साथ में ऐसा हो गया। बहुत बार लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं कि आप क्या कर रहे हो, पर बहुत लोगों को मज़ा भी आता है। बट वो जो स्टोरीज होती है ना, उससे कहीं ना कहीं इमोशनल कनेक्ट बनता है, जिससे ट्रस्टवर्दीनेस इंप्रूव होती है। इसी का ही पार्ट है एम्पैथी। एम्पैथी मतलब सामने वाले के इमोशंस को समझना, उसकी प्रॉब्लम को समझना और उसकी प्रॉब्लम के हिसाब से सॉल्यूशन ला के देना। सेल्स या फिर negotiation का मतलब ये नहीं है ना कि भाई बेच दो, चेप दो और फिर बाद में देखेंगे। मैं यहाँ पे किसी के बारे में नेगेटिव नहीं कह रहा हूँ, बट नॉर्मली आप टूरिस्ट प्लेसेस में देखोगे आपको जनरली घटिया क्वालिटी चिपका दी जाती है। क्यों? ये सोच के कि भाई वो बंदा एक बार आया टूरिस्ट, अब दोबारा तो उसको आना नहीं है, जो देना दे दो। और उनको ये नहीं समझ में आता, अगर हमने एक अच्छे इमोशंस बना लिए उसके साथ में सोशल मीडिया के वर्ल्ड के अंदर, तो कल को उसका कोई भी रिश्तेदार आ जाएगा तो वो कहेगा भाई वहाँ पे ये वाली चीज़ ज़रूर करना। तो वर्ड ऑफ माउथ से आप पॉपुलर हो जाओगे, आप बड़े ब्रांड बन सकते हो। लोग नहीं सोचते हैं। अगला है पैशन। आपका पैशन ना दिखाई देता है, आपसे बात करके समझ में आता है सामने वाले को कि आप जो काम कर रहे हो आप वो इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपको उस काम में मज़ा आता है, या फिर इसलिए कर रहे हो क्योंकि वहाँ से पैसा मिलता है। हर एक बंदा उसी बंदे के साथ में business डील करना चाहता है जो एक्चुअली पैशनेट हो। नॉर्मली मेरे को बहुत मेल्स आते हैं जहाँ पर लोग हमको मेल करते हैं कि भाई हम आपकी बहुत टाइम से वीडियो देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ आपका सी टी आर इंप्रूव करना, आपका थंबनेल चेंज करना चाहता हूँ। मुझे लगता है कि आपकी वीडियो के अंदर हम बहुत नेक्स्ट लेवल एडिटिंग करके इंप्रूव कर सकते हैं। बट अगर मैं उस कंटेंट को पढ़ता हूँ, मुझे पता लग जाता है वो चैट जीपीटी से जेनरिक कंटेंट लिखा हुआ है। वो बंदा मेरा कंटेंट नहीं देखता है। मुझे ऐसा लगता है कि ये मुझसे business मांगने के लिए आया है और ये मेरे ऊपर दस मिनट नहीं लगा सकता, मैं इसको अपना इतना बड़ा business दे दूं हैंडल करने के लिए। बेवकूफ़ों वाली बात है ना, अगर लॉजिकली सोचोगे तो। अगर कोई मुझे मैसेज करे, बोले कि भाई आपकी ये वाली वीडियो देखी थी, उसके अंदर आपने ये वाली बात करी, मुझे लगता है कि ये वाली वीडियो को अगर आप ऐसे पोर्ट्रे कर देते तो ज़्यादा अच्छा लगता। मैं कहूँगा हाँ भाई इस बंदे ने मेहनत करी है, इसने अपना होमवर्क किया है, उसको एक एज मिलेगा बेटर। तो यहाँ से पैशन दिखाई देता है। आज के टाइम पे जो लोगों को कहानियाँ पढ़ाई जा रही है कि भाई चैट जीपीटी कंटेंट उठाओ, मेल पे डालो, बल्क मेल भेज दो और देखो जादू हो जाएगा, नहीं है। सीधी सी बात, सेल्स ये सब कुछ कहीं ना कहीं इमोशन लेड है। और ना आप एआई से लॉजिकली इमोशंस क्रिएट कर सकते हो, बट उसका एक प्रोसेस है और वो जेनरिक नहीं हो सकता है कि आप हर एक बंदे के लिए आपको प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा इंडिविजुअली, तब आपकी एआई मदद कर सकता है, ना कि जिस तरीके से लोग कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है, लोगों की क्रेडिबिलिटी खराब हो जाती है। क्रेडिबिलिटी खराब होने से मैं उनको काम नहीं दूंगा, ट्रस्ट गेन नहीं हो पाएगा तो सेल्स नहीं होगी। अब यहाँ पे तीसरी चीज़ आती है लोगोस। अब बहुत सारे लोग कह रहे हो कि भाई हम तो इमोशनल बाई नहीं करते, हम तो लॉजिक पे बाई करते हैं, business के अंदर लॉजिकल डिसीजंस होते हैं, बिल्कुल बैक्ड बाय डेटा होते हैं।
तो लॉजिकल डिसीजन होते हैं तो उसके लिए लोगोज आता है, जहाँ पर हम लॉजिक के बारे में बात करते हैं कि वाई अस, हमको क्यों चुना जाए, हम क्यों अलग है। मतलब हम एक लॉजिकल रीजनिंग दे रहे हैं कि वाई अस। यहाँ पर हम कोई स्टैटिस्टिकल डेटा दे सकते हैं, जिस डेटा से हम दिखा सकते हैं कि हम आप अगर आपके business के साथ जुड़ते हैं, आपका business यहाँ से यहाँ ले जा सकते हैं। हम कोई एविडेंस दे सकते हैं कि देखो पास के अंदर हमने ऐसा कुछ किया था और ये एक केस स्टडीज़ है, देखो हमने कहाँ से कहाँ ले गए। तो यही होता है ethos, pathos और लोगोस। तो किसी भी परसुएशन स्किल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, सेल्स के अंदर भी काम आता है, हर चीज़ के अंदर काम आता है। अब थोड़ा body language के बारे में बात कर लेते हैं, कैसी हमारी body language होनी चाहिए, क्या body language हमारे को बेटर रिजल्ट्स लाने में मदद कर सकती है या फिर नहीं कर सकती है। सबसे पहली चीज़ आती है फेशियल एक्सप्रेशंस। फेशियल एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर। अगर आपने मुझसे पूछा ये हो जाएगा, मैंने कहा मुँह से ही बता रहा हूँ ना, ये मुँह से ही एक्सप्रेशंस आ रहे हैं ना। तो बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन नॉन वर्बल होता है, मतलब बिना बोले होता है। अगर हम किसी की बात सुन रहे हैं और उसकी बात सुनते सुनते नॉड कर रहे हैं, स्माइल कर रहे हैं, तो उसको लगता है मेरी बात सुन रहा है। तो मैंने आपको बोला था आपको सामने वाले का ट्रस्ट गेन करने के लिए क्या करना है, pathos के अंदर बताया था एम्पैथी। तो अगर आप सामने वाले की बात सुनोगे, this means वो आप पे ट्रस्ट करने लग जाएगा, उसको लगेगा आप एम्पैथिक हो। तो आप क्या कर रहे हो, उसकी तरफ देख रहे हो, एग्रीमेंट में गर्दन हिला रहे हो और मुंह पे स्माइल रख रहे हो। अगर वो कोई नेगेटिव बात कर रहा है तो भाई एक्सप्रेशन भी चेंज कर रहे हो। ये नहीं है वो कह रहा है भाई मेरे घर में डेथ हो गई आपके, मतलब लॉजिकली, बट अगर आपके फेस पे स्माइलिंग रहेगी तो सामने वाला आप पे ज़्यादा ट्रस्ट करता है। अब फेस के अंदर ही अगर आई कॉन्टैक्ट की बात करके चले, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। आई कॉन्टैक्ट में आपको उनकी आंखों में देखना है और घूरना नहीं है। अगर घूरोगे तो वो डर जाएगा कि आंखों में घूर रहा है। आपको देखना है आंखों में, फिर कभी इधर उधर देखना है, फिर आंखों में देखना है। हम्म, हम्म, हम्म। आप यहाँ देख सकते हो, आप यहाँ देख सकते हो, आप यहाँ देख सकते हो। उसके बाद साइड देखो, साइड देखो, फिर यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो। ये नेचुरल प्रोसेस हो जाएगा, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा जब करते रहोगे आप। वही मैं कह रहा हूँ, ये जो अभी आपको टेक्निक्स बता रहा हूँ आगे वाली, ये सारी की सारी टेक्निक्स आप मास्टर करोगे over the period of time. पहले वाली जो चीज़ें थी, जो रिसर्च विसर्च वाला काम था, वो आप एक बार सुन के भी समझ जाओगे। ये वाले प्रोसेस जो है आपको सुन के अच्छे लगेंगे, बट जब आप इसको एग्जीक्यूट करोगे तब आपको समझ में आएगा ये चीज़ कितने बड़ा इंपैक्ट डालती है। तो सिंपल सी बात, आपको कोशिश करनी है आंखों में देखना है, इधर उधर देखना है, फिर इधर उधर भी नहीं देखना है, ऐसे भी नहीं करना। हम्म, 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 ठीक है, समझ गया, हम्म, समझ गया। आंखों में देखो, उसकी आंखों में आंखें नहीं झालनी, कभी यहाँ देखो, कभी यहाँ देखो, कभी यहाँ देखो, कभी यहाँ देखो। कई लोगों को देखा मैंने लिप्स देखने लग जाते हैं, आप उनके लिप्स पास खड़े हो और उनके लिप्स देख रहे हो, या फिर वो बेसिकली वो गलत चीज़ है, उसकी वजह से एक नेगेटिव इम्पैक्ट जाता है और आप उनकी तरफ देख ही नहीं रहे हो। इससे बुरी चीज़ कोई नहीं होती। मतलब ये मान के चलो आप डिसइंटरेस्टेड हो उनकी बात सुनने के लिए।
अब अगर मैं पॉस्चर की बात करके चलूँ, किस तरीके से बैठना चाहिए या खड़ा होना चाहिए, क्लोज पॉस्चर्स नहीं रखने हैं, ओपन पॉस्चर्स रखने हैं। जैसे अभी मैं आपसे क्या से बात कर रहा हूँ, हाथ खोल के, ठीक है, आराम से बात कर रहा हूँ। अभी आपको मेरे पैर नहीं दिखाई दे रहे, मेरे पैर खुले हुए हैं। कई लोग क्या करते हैं, पैर के ऊपर पैर रख लेते हैं, बात करते करते ऐसे हो जाते हैं। हम्म। तो आज मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप digital marketing कर सकते हैं। देखो कैसा लग रहा हूँ मैं, और मैं ऐसे में मेरी पर्सनालिटी में देखो कितना फ़र्क लग रहा है। तो अगर आप हाथ को क्लोज कर देते हो, आप बॉसी लुक देने लग जाते हो। अगेन जो एक नेगेटिव चीज़ होती है, ओपन हमेशा से अच्छे रहते हैं। ओपन ऑल्सो इंक्लूड्स हैंड्स, अभी आगे बात करेंगे। ओपन में अगर मैं अभी नॉर्मल बात करके चलूँ तो ओपन मीन्स मैं पैरों को क्लोज नहीं कर रहा हूँ, हाथों को फोल्ड नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल बैठा हूँ, नॉर्मल बातें कर रहा हूँ। अब body language के अंदर आपको एक टेक्निक्स भी बता देता हूँ। एक चीज़ होती है मिररिंग। मिररिंग का मतलब होता है सामने वाले को कॉपी करना। अगर वो हम्म हम्म कर रहा है तो आप भी हम्म कर रहे हो, अगर वो स्माइल पास कर रहा है आप भी स्माइल पास कर रहे हो। ये देखो एक वो नहीं करना है, और ये आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि कैसे होना चाहिए। जब आप बड़े सेल्समैन पर्सन से मिलोगे ना, आप उनको इन चीज़ों के लिए एनालाइज करना, आपको समझ में आएगा वो लोग कैसे कर रहे हैं सबकॉन्शियसली। आपसे बात कर रहे होगे, आप बोलोगे मुझे एक ऐसा टीवी चाहिए जो कि ऐसा ऐसा हो और इसके लिए ये हो, आपकी बात रिपीट करेंगे वो। अच्छा ऐसा पचपन इंच के आसपास का टीवी चाहिए आपको जो कि ये करेगा, है ना? ओके, आप कहोगे हाँ, ओके सर मैं दिखाता हूँ। तो वो क्या हो रहा है, वो बेसिकली आपकी बात को मिरर कर रहे हैं सबकॉन्शियसली। मिररिंग से बढ़िया टेक्निक कोई नहीं है किसी को अपनी तरफ ले जाने के लिए। छोटे छोटे आप देखोगे ना, वो छोटी छोटी चीज़ें कर रहा होगा बंदा, उसके माइक्रो चीज़ें होगी, आपको वो नोटिस करनी है और उसको कॉपी करने की कोशिश करनी है। बोलने का मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, कुछ वर्ड्स को आपको रिपीट करना है, हर बार नहीं करना है। जैसे मैं बोल रहा हूँ हर बार नहीं करना है, अच्छा हर बार नहीं करना है, और मैं आपको बता रहा हूँ इस चीज़ के बारे में, हाँ हाँ ठीक है सही बता रहे हो, ये बात <laughs> इतना भी नहीं करना है, कभी कभार थोड़ा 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 थोड़ा, ओवर नहीं करना है। अगर मैं जेस्चर्स की बात करके चलूँ तो जेस्चर्स के अंदर हमको पहली बात तो हाथ ओपन रखने हैं, ठीक है, ऐसे नहीं रखने, ऐसे रखने। मतलब मैं बात कर रहा हूँ तो ऐसे बात कर रहा हूँ आपके साथ में, मतलब अभी आपको दिख रहा होगा ऐसे, मतलब मेरे हाथ भी सामने भी अगर पड़े हैं तो ये वाली साइड फेसिंग अप है या सामने वाला बंदा है, ठीक है। दूसरा, उसकी तरफ उंगली पॉइंट नहीं करनी है, तेरी वजह से हुआ है, तेरी वजह से हुआ है, आप आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है। अगर एड्रेस भी करना है, ऐसे नहीं करना है, ऐसे कर सकते हो। और नॉडिंग बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। एक चीज़ बता रहा हूँ, this is yes, this is no. मैं ऐसे ऐसे करता था, नहीं ऐसे करता था, पता नहीं कैसे करता था, मैं कुछ करता था, मेरे टीचर ने मेरे को सुधारा, जहाँ पे मैं गर्दन को ऐसे भी लाता था, ऐसे पता नहीं कैसे करता था, अब तो हो भी नहीं रहा। तो मैं कभी किसी की बात सुन रहा होता था तो मैं ऐसे की जगह ऐसे पता नहीं कैसे करता था, इधर इधर भी हिल रहा होता था और इधर इधर भी हिल रहा था, दोनों साथ में हिला रहा होता था, पता नहीं क्या टेक्निक थी। फिर मेरे टीचर ने मेरे ऐसा सिर पकड़ के ऐसे ऐसे हिलता है, ऐसे नहीं हिलता है, फिर मैं ऐसे ऐसे करके सही हो गया। तो सिंपल सी बात, this is yes, this is no, बात ख़त्म। अगर मैं प्रॉक्सिमिटी की बात करके चलूँ, किसी से अगर आप बात कर रहे हो तो कितना दूर रहना चाहिए? इतना दूर रहना चाहिए, सिंपल सी बात, एक हाथ दूर, ठीक है। एकदम चिपक के बात नहीं करनी है। अगर आप चेयरों पे सोफे पे बैठ रहे हो तो अपोजिट बैठ सकते हो, साइड साइड बैठ सकते हो, एकदम साथ चिपक के नहीं बैठना है, उससे कॉन्वर्जेशन करने में दिक्कत आती है। साइड साइड बैठ सकते हो या फिर अपोजिट बैठ सकते हो, एक अच्छा तरीका है कॉन्वर्जेशन करने का। और किसी से बात करते वक्त मैं आगे हो सकता हूँ और पीछे हो सकता हूँ, दो मूवमेंट होती है। तो अगर मैं उसकी बात ध्यान से सुन रहा हूँ तो मैं आगे की तरफ हो जाऊँगा, मतलब मैं उसकी बात में इंटरेस्ट दे रहा हूँ। और अगर मैं डिसइंटरेस्टेड हूँ तो मैं पीछे की तरफ जाऊँगा। तो हम नहीं चाहते कि लगे सामने वाले को इंटरेस्ट नहीं है, तो हम आगे की तरफ ही रहना पसंद करते हैं। हमेशा आगे की तरफ लीन बैक होके बात करो। अगर आप अपने आप को दिखाना चाहते हो कि आप उसकी बात सुन रहे हो, अगर आप दिखाना चाहते हो भाई मैं बड़ा आदमी, हाँ बता दो, कोई दिक्कत नहीं, हाँ ठीक है, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। तो देखो आप खुद देखो ना, body language में फ़र्क देखो। मैं ऐसे ऐसे आपसे बात कर रहा हूँ, हाँ हाय गाइस आज हम बात करेंगे इस चीज़ के बारे में, और हाय गाइस आज हम बात करेंगे इस चीज़ के बारे में, आपको फ़र्क दिख रहा है। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, ये आपको मास्टर करनी पड़ेगी, उतनी आसान नहीं है। एक एक को एक एक बार आपको पकड़ना पड़ेगा। पहले एक चीज़ को मास्टर करो, फिर दूसरी चीज़ को मास्टर करो। वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल है, ऑलवेज अवेलेबल है, फ्री है, तो आप बार बार देख सकते हो क्या जा रहा है। अब मैं आपको दो पावर पोजेस बताता हूँ, एक खड़े होने के लिए, एक बैठने के लिए, जहाँ पर आप अपने आप को पावरफुल दिखा सकते हो। अगर आप खड़े हुए हो और आप दिखाना चाहते हो पावरफुल हो, तो क्या करना है, ये जो कंधा है, कई लोगों के कंधे ऐसे गिरे होते हैं, ठीक है, अगर गिरे हुए हैं तो ये एक प्रॉब्लम है, इसकी एक्सरसाइज इंटरनेट पे देखना आपको समझ में आ जाएगा। मान के चल रहा हूँ आपके कंधे पीछे है, तो ठीक है, आपको इन कंधों को पहली बात तो पीछे लेके जाना है, ऐसे आप दिखने चाहिए, ऐसे जो छोड़ो के नहीं चलते वैसा वाला सीन। हाथ को ले जाना है पीछे, हाथ को पीछे ले जाके ऐसे फोल्ड कर देना है। कोशिश करनी है हाथ हाथ ऐसे टकराए, ये टच हो रहा हो पीछे की साइड पे, ऐसे करके। तो शायद आपको स्कूल में ये चीज़ सिखाई गई होगी, वो है पावर पोज। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना है, पैर एकदम चिपका के नहीं रखने हैं, पैर आपको अपनी शोल्डर विड्थ पे रखने हैं। जितना आपका शोल्डर है उतने पैर चौड़े हो, और आप अपने कंधों को ब्रॉड कर लो, हाथ पीछे ले जाओ और हाथों को टच कर लो, बस बात खत्म। ये पोज आपको पावरफुल दिखाई देगा। अगर आप इसमें खड़े होगे तो सामने वाला लगेगा भाई ये कॉन्फिडेंट है। अब अगर मैं बैठने की बात करके चलूँ, बैठ के कैसे करना चाहिए, तो जैसे भी मैं टेबल पे बैठा हूँ तो आइडली मेरे हाथ टेबल के ऊपर होने चाहिए, लीन थोड़ा सा आगे की तरफ होना चाहिए, और ऐसे मैं बात करूँ सामने वाले से कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, और ऐसा क्लोज पोजेज नहीं रखने, इंक्लूडिंग पैर, चाहे आपके पैर ना भी दिख रहे हो तो भी। कई बार मैंने लोगों को देखा है, गेस्ट आते हैं हमसे बात करने के लिए भी आते हैं, वो पैर पे पैर चढ़ा के बैठ जाते हैं। वो एक अच्छा पोज नहीं है। This means सामने वाला इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है या अपने आप को ज़्यादा समझ रहा है। तो सिंपल सी बात, हम सामने वाले के साथ में कोलैबोरेटिव काम करना चाहते हैं तो हम ये वाली चीज़ें नहीं यूज़ करेंगे। तो मैं आपको बेसिकली सारी चीज़ें समझा रहा हूँ कि आप किस तरीके से मैनिपुलेट कर सकते हैं चीज़ों को दोनों साइड के ऊपर।
मैं हमेशा से कोलैबोरेटिव वाला बंदा हूँ कि सबका साथ सबका विकास वाला, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस टेक्निक को आप ऐसे यूज़ कर सकते हो, वरना आपके पास तो ऑप्शन है ही ऐसे, ठीक है ना, पावर पोस्ट तो है ही आपके पास। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगा, बहुत सारे लोगों के साथ में प्रॉब्लम है, पैर हिलाते हैं यार वो, एक पैर को हल्का सा उठा के पैर ऐसे ऐसे हिलाने लग जाएंगे। एक तो पहली बात वो इरिटेटिंग लगता है, दूसरा इससे आपका कॉन्फिडेंस दिखाई देता है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आप नर्वस हो रखे हो। तो जब आप दबते हो तो सामने वाले दब-, बंदा आपको दबाता है, आप नहीं चाहते आपको कोई दबाए ना, तो अगर आपको डर भी लग रहा है, नर्वसनेस भी है, तो पैर को हमेशा कंट्रोल रखना है। स्कूल के अंदर या आपके घर वाले जो भी आपको बेसिक बेसिक स्कूल में बातें बताते थे ना, आज मैं आपको वही चीज़ें रिवाइज़ करा रहा हूँ, बट आपको उसका लॉजिक बता रहा हूँ वो क्यों कराई जाती थी। अब हमने बात कर ली है body language की, अब हम बात करेंगे दिमाग की, न्यूरो साइंस की। न्यूरो साइंस मतलब सामने वाले के दिमाग के अंदर कैसे आप बत्तियाँ जला सकते हो। अभी तक हमने खाली क्या किया, अपनी body language से उसके इमोशंस को ट्रिगर किया है, अब उसके और भी इमोशंस को हम ट्रिगर करने वाले हैं। सबसे पहले स्कूल वाली साइंस के ऊपर वापसी जाते हैं। दिमाग का एक पार्ट है प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, ये दिमाग का आगे का पार्ट है जिसकी वजह से हम लॉजिकली सोचते हैं, सारे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस यही होते हैं। और दिमाग का दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमारे लिए ज़रूरी है वो है एमिगडाला, जिसकी वजह से सारे इमोशंस ट्रिगर होते हैं। तो ये वही इमोशन है जिसकी वजह से आपकी ये डील नहीं हो रही है। वो दिमाग में कह रहा है नहीं नहीं लड़ भाई तू लड़, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ये ये जो लॉजिकल आर्ग्यूमेंट रख रहा है so good to be true है, ये सही नहीं हो सकता। ये बहुत बार आपने कभी कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते हो तो आपके पास में सारे लॉजिक्स पता है, आपको पता है आपको क्या लेना है, बट आपने फिर भी नहीं लिया। फिर अचानक आप पंद्रह बीस दिन के बाद अचानक ले लेते हो, कोई सिचुएशन चेंज नहीं हुई है, पैसे आपके पास पहले भी थे आज भी है, पर अचानक आपने ले लिया क्योंकि उस टाइम पे एमिगडाला ने पार्टिसिपेट किया उस परचेजिंग के अंदर। तो सबसे पहले अगर हम सामने वाले का ट्रस्ट गेन करना चाहते हैं तो उसके लिए हमको दो उसके केमिकल हार्मोन्स रिलीज करवाने हैं। सबसे पहली चीज़ है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन ट्रस्ट हार्मोन है। अगर आप पे कोई ट्रस्ट करेगा या फिर आप पे वो बिलीव करेगा तो उसका ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा। अब ये कैसे कराना है? आई कांटेक्ट से, उसकी बातें सुन के, एम्पैथिक होकर, body language की जो आपको टेक्निक्स बताई या स्टोरी टेलिंग करके। सामने वाले को लगना चाहिए यार ये अपने जैसा बंदा है, आई कैन ट्रस्ट हिम. तो ऑक्सीटोसिन रिलीज करवाना है अपने को। दूसरा है उसके न्यूरॉन्स की एक्टिविटीज़ को ट्रिगर करवाना है। अब यहाँ पे एक छोटी सी टेक्निक है जो मैंने आपको पहले बताई थी, क्या है? मिररिंग। आपको सामने वाले के तरीके से बिहेव करना शुरू करता है। मिमिकिंग नहीं कर रहे हम, मिररिंग कर रहे हैं। जो वो कर रहा है वो सेम नहीं कर रहे हैं। अगर वो ये कर रहा है हम भी हम्म, ठीक है। छोटे छोटे इमोशंस उसके जैसे हम हल्के हल्के कर रहे हैं, उसको सबकॉन्शियसली शायद पता भी नहीं लग रहा आप उसकी कॉपी मार रहे हैं, बट उसके दिमाग को पता लग रहा है, जिसकी वजह से न्यूरॉन्स को पता लग रहा है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं न्यूरोसाइंस काम कर रही है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है स्ट्रेस मैनेज करना, अपना भी सामने वाले का भी। इसका इमोशन का जो हार्मोन है उसका नाम है कॉर्टिसोल।
तो हमको कॉर्टिसोल को कंट्रोल करना है, खासकर अपना। जब भी हम मीटिंग करने के लिए जाते हैं, खासकर आप जब नए होते हो, कॉन्फिडेंस नहीं होता है, तो आपके ना जो इमोशंस होते हैं वो बहुत हाइटेंड होते हैं। जब आपका कॉर्टिसोल लेवल ऊपर होता है ना, तो आप अपना बेस्ट परफॉर्म नहीं कर पाते। कई बार आपने देखा होगा, आपने प्रिपरेशन करी होगी क्या स्कूल के अंदर, या फिर अगर आप सेल्स भी कभी आपने करी है, आपने ऑन पेपर पूरी रिसर्च करी, घर पे सब कुछ परफेक्ट था, पर जैसे ही आप सामने एक्शन के लिए गए वो चीज़ नहीं हो पाई। स्कूल के अंदर भी आपने देखा होगा, परफॉर्मेंस करने से पहले आपकी तैयारी बहुत सॉलिड होती है, पर अचानक जब स्टेज पे जाते हैं बहुत सारे लोग वो परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। यही रीज़न है कि स्कूल के अंदर स्टार्टिंग के अंदर ही स्टेज फियर दूर करवाया जाता है, स्टेज पे लेके जाते हैं ताकि वो बच्चे के लिए वो नॉर्मलाइज हो जाए, बंदे को लगे वो नॉर्मल चीज़ होती है, जिसकी वजह से उसको स्टेज पे जाने का स्ट्रेस ना हो। अब जो उसके स्किल सेट है वो उसको हंड्रेड परसेंट दिखा पाए। अब ये नहीं है कि स्टेज फियर की वजह से आपका स्किल सेट बढ़ जाएगा, बट आपका जो एक्चुअल स्किल होगा वो सामने दिखाई देगा। यही सेम लॉजिक हम भी यूज़ कर रहे हैं। हम अपना कॉर्टिसोल लेवल कंट्रोल कर रहे हैं, जिसकी वजह से स्ट्रेस नहीं हो रहा है। हमने जो तैयारी करी है हम उसको बेस्ट परफॉर्म कर पा रहे हैं। क्या करना है? ब्रीथिंग एक्सरसाइज करनी है, बेसिक सी चीज़ है। मीटिंग से पहले लंबी लंबी साँसें लेनी है, ऐसे नहीं लेनी है। <laughs> मान लो आप क्लाइंट के पास पहुँचे हैं, क्लाइंट आपके पास में आया है, बाहर वो आ रहा है, बस आपको पता लग गया है और आप <laughs> साहिल, Sahil Khanna ने बताया था लंबी लंबी साँसें लेनी, ऐसे नहीं है। सिंपल सी ब्रीथिंग एक्सरसाइज बताता हूँ आपको मैं। छः सेकंड सांस अंदर लो, होल्ड फॉर टू सेकेंड्स, दो सेकंड के लिए सांस बाहर निकाल दो, और ये मुँह से निकाल रहे हो। अभी जो अंदर ले रहे थे नाक से ले रहे थे, अब मुँह से दो सेकंड के अंदर बाहर छोड़ दी, ठीक है। ये करके देखो, एक दो मिनट करके देखो, कभी भी लाइफ में स्ट्रेस होगा ना चला जाएगा। बेसिक सी एक अच्छी ब्रीथिंग एक्सरसाइज बता रहा हूँ जो कि आप कहीं पे भी कर सकते हो, और धीरे धीरे आप इसको मास्टर कर लोगे तो आप कहीं पे भी कर पाओगे। आपको बस गाड़ी के अंदर वेटिंग एरिया चाहिए, आपको क्लाइंट से मीटने मिलने के लिए जाना है, अपने गाड़ी के अंदर ही बैठे हो, एक मिनट सांस ली हो गया, कैब में थे एक मिनट सांस ली हो गया, दो मिनट काम किया हो गया, आप वेटिंग एरिया के अंदर बैठे हो, वेटिंग एरिया के अंदर दो मिनट काम किया हो गया, पता ही नहीं लगेगा सामने वाले को कि आपने काम भी कर दिया, आपका कोर्टिसोल भी लो हो गया। अभी तक हमने तीन तरीके से बात करी negotiation को जो कंट्रोल कर रहे हैं, हम body language से भी कंट्रोल कर रहे हैं, लॉजिक से भी कर रहे हैं, और हम इमोशन से भी कर रहे हैं। अब हम साइकोलॉजी से भी करते हैं। साइकोलॉजी के अंदर सबसे पहली चीज़ है एंकरिंग। हमने एक लेवल सेट कर दिया है कि कोई चीज़ें कैसी होगी। अगर आप कभी किसी से नेगोशिएट करते हो ना, तो पहले अपना प्राइस कोट कर दो या फिर सामने वाले का आने दो। यहाँ पे मान के चल रहा हूँ बाय डिफ़ॉल्ट आप पहले रिसर्च करके बैठे हो, ठीक है। अगर आप पहले ही रिसर्च करके बैठे हो कि इसका एक्चुअल प्राइस मान के चलो दस हज़ार होने वाला है, तो आप पहले कोट कर दो आठ हज़ार रुपये। अब सिंपल सी बात, negotiation जो भी होगी वो आठ हज़ार रुपये के अराउंड ही होने वाली है और कोई दिक्कत नहीं है।
अगर आपने रिसर्च करी है उसका रेट है बारह हज़ार रुपये, तो ग्यारह हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये कोट कर दो। लेट्स नेगोशिएट, हमको पता है डील कहाँ तक हो सकती है। अब मान के चलते हैं सामने वाले ने पहले एंकर फेंक दिया है कि पहले वाले ने बोल दिया कि भाई मेरे हिसाब से मान के चलते हैं आपकी रिसर्च कहती है कि दस हज़ार रुपये, उसने कहा बारह हज़ार रुपये तक इसको डील कर सकते हैं। तो अब क्या करें, आप अपना एंकर फेंक दो फिर से, नहीं नहीं मेरे हिसाब से नौ हज़ार से ऊपर मैं नहीं काम कर सकता। यहाँ से क्या होगा, आप अपने एंकर को शिफ्ट कर रहे हो। अब आपको देखना है कि ये जो मैं आपको टेक्निक्स बता रहा हूँ इसका यूज़ कैसे करना है। मार्केट में जितनी भी टेक्निक्स है वो सारी टेक्निक्स मैं आपको सिखा रहा हूँ, यूज़ आपको करना है। अब सिंपल सी बात यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, जो भी आप एंकर फेंक रहे हो <laughs> लॉजिकल होना चाहिए ना। ऐसा नहीं है कि मान के चलो आपकी रिसर्च कहती है प्रोडक्ट का उसको कॉस्ट ही पड़ रहा है दस हज़ार रुपये, आप उसको नौ हज़ार रुपये सीधा कोट कर रहे हो। आप विन विन की बात कर रहे हो, उसको कॉस्ट दस हज़ार की आती है तो कुछ मार्कअप भी रखेगा, दस हज़ार पाँच सौ रुपये टाइप कोट करो ताकि आठ सौ रुपये या ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास में क्लोज हो जाए। विन विन का सोचना है, ये नहीं है कि मैं जीत जाऊंगा दूसरा वाला हार जाएगा। अगली टेक्निक है फ्रेमिंग। आपकी मम्मी इसके अंदर बहुत स्ट्रांग होगी, या अगर आपकी शादी हो रखी है तो आपकी वाइफ बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगी। फ्रेमिंग का मतलब क्या है, कुछ ऐसी बातें जो आप दिखाना चाहते हो उसको ज़्यादा हाईलाइट करो, और कुछ ऐसी बातें जिसको आप छुपाना चाहते हो उसको दबाओ, वो नहीं हाईलाइट करनी है। आपको ये बताना है कि आप बेनिफिशियल कैसे हो, आपकी जितनी भी डाउन साइड चीज़ें हैं उसको छुपा देना है। जैसे एग्जांपल के लिए कि अगर आप हमारे साथ में ये नहीं करते तो आपके साथ में ये हो सकता है। जैसे एग्जांपल के लिए हमारा एक digital marketing का कोर्स है जिसको ज्वाइन करके आप अपने business को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं, या फिर हमारा digital marketing का कोर्स है जिसकी वजह से आपका करियर नेक्स्ट लेवल पहुंच जाएगा। अगर आपने नहीं किया तो आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को मिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे मैं आपके दिमाग में एक फ्रेमिंग सेट कर रहा हूँ, माइंड सेट सेट कर रहा हूँ। आपने बहुत सारे यूट्यूब पे ऐड देखी होगी, मैं करोड़पति, मैं प्लेन पे घूम रहा हूँ, मैं मिलियनेयर, मैं बिलियनेयर। वो जो सारी टेक्निक्स यूज हो रही है वो फ्रेमिंग की हो रही है। आपके दिमाग में एक माइंडसेट क्रिएट करने की कोशिश करी जा रही है कि वो चीज़ कैसी है। बेसिकली फ्रेमिंग तीन तरीके की होती है, पॉजिटिव, नेगेटिव और कॉन्ट्रास्ट। पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ, आप फ्रेम कर रहे हो कि आप अच्छे हो। नेगेटिव में आप क्या कर रहे हो, आप कह रहे हो कि अगर आपका प्रोडक्ट नहीं लिया तो आपके साथ में ऐसा कुछ हो सकता है। कॉन्ट्रास्ट के अंदर क्या कर रहे हो, एक इंपॉर्टेंट चीज़ को उठा रहे हो और दूसरी चीज़ को दबा रहे हो। एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं, कॉमन टेक्निक है कि आपके पास में एक बंदा आया, वो कह रहा है कि भाई ये वाली चीज़ तो मुझे वहाँ से मिल रही है। आप कह सकते हो हाँ सर बहुत सारे लोग हमसे सस्ता बेचते हैं पर हमारी जैसी क्वालिटी कोई नहीं देता। तो आपने क्या किया, आपने उसकी बात को भी एग्री किया बट आपने अपने आप को अपलिफ्ट कर दिया। कॉन्ट्रास्ट मतलब सामने वाला अच्छा हो सकता है बट हम उससे ज़्यादा अच्छे हैं। अब यहाँ पे अगली टेक्निक बता दूँ, उसका नाम है कंसेशन। कंसेशन ये नहीं है कि भाई डिस्काउंट दे दो, डिस्काउंट भी एक पार्ट है, पर मैं मान के चल रहा हूँ business कर रहे हो आप, सब्जी वाले नहीं हो, आप ये नहीं चाह रहे हो कि भाई एक एक दो दो रुपए के लिए लड़ाई झगड़े करने हैं, आप बड़ी चीज़ के ऊपर काम कर रहे हो। तो यहाँ पे कंसेशन में हम क्या करते हैं, कुछ एक छोटी चीज़ दे देते हैं जिसके लिए शायद हमारी वैल्यू रिलेटिवली कम है, बट सामने के लिए वाले के लिए उस चीज़ की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं, अगर मैं अपने कोर्सेज़ की बात करके चलूँ तो हमारे कोर्सेज़ में हम बहुत सारे बंडल्स देते हैं, बहुत सारी चीज़ें एड ऑन्स देते हैं। वो जो एड ऑन्स है ना, वो ही कंसेशन है। हम कई बार क्लाइंट्स को कहते थे कि अगर आप हमको इमीडिएट पेमेंट करते हो तो हम आपको एक पोस्ट एक्स्ट्रा दे देंगे, एक ये एक्स्ट्रा दे देंगे, आपको एक एक्स्ट्रा लैंडिंग पेज बना के दे देंगे, आपको एक वीक का मेंटेनेंस फ्री दे देंगे, ऐसा कुछ दे देंगे। तो लॉजिकली आपके लिए शायद वो उतनी ज़्यादा बड़ी वैल्यू नहीं रख रहा है, पर सामने वाले के लिए बहुत वैल्यूबल है। हम अपने वेबसाइट के कोर्स के अंदर डीवी की थीम फ्री देते हैं। अगर आप डीवी की थीम खरीदने के लिए जाओगे तो बारह तेरह चौदह हज़ार रुपये की पड़ती है, बट मैंने खरीद रखी है, मेरे को शेयर करने में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो मुझे कोई एज इन पैसा नहीं लग रहा है, सामने वाले के पैसे बच रहे हैं, तो सबका साथ सबका विकास हो रहा है। अब कंसेशन बेसिकली तीन तरीके के हो सकते हैं। एक हो सकता है प्लान्ड, जहाँ पर हमने सीधी क्लियर कर बात कर रखी है कि भाई आप ये करोगे हम आपको ये देंगे। फिर जब नेगोशिएशन हो रहा था हमने एक कंसेशन भी रख दिया कि हम साथ में आपको ये भी दे देंगे, चलो, या डिस्काउंट अगर आप दे सकते हो, डिस्काउंट देना है तो डिस्काउंट दे सकते हो। कंसेशन के अंदर एक और टेक्निक आती है, इसका नाम है ट्रेडिंग कंसेशनल। अब यहाँ पे क्या है, हम रूल्स के ऊपर बात कर रहे हैं, कंडीशनल है। अगर आप इतने टाइम के अंदर ये चीज़ कर देते हो तो हम आपको ये चीज़ दे देंगे, अगर आप ये नहीं करोगे तो ये नहीं मिलेगा। तो जब भी अपने कोई नए कोर्सेज निकालता हूँ, कुछ भी निकालता हूँ, तो मैं कहता हूँ अर्ली बर्ड ऑफर है, स्पेसिफिक टाइम के लिए वो डिस्काउंट है, तो वो एक कंसेशनल डिस्काउंट होता है ट्रेडिंग कैटेगरी का। कंसेशन के अंदर तीसरी एक और चीज़ आती है, वो है ग्रेजुअल, जो कि मुझे लगता है आपके लिए उतना आसान नहीं होगा, धीरे धीरे करके आप मास्टर कर पाओगे। जहाँ पर क्या होता है, हम सामने वाले के साथ में एक डील करते हैं, जैसे कि मान के चलो आ, हमारा प्रोडक्शन का एक खर्चा आ रहा है, तो अगर आप हमारे साथ कोई वीडियो बनाना चाहते हो, मान के चलते हो उसका स्पेसिफिक अमाउंट है, तो उसके नीचे तो हम जा ही नहीं सकते। तो हम क्या कर सकते हैं आपके साथ? जैसे बहुत सारे ना पॉडकास्टर ना पेड पॉडकास्ट करते हैं, तो मान के चलो एक पॉडकास्टर दो लाख रुपए ले रहा है एक पॉडकास्ट करने का, तो वो एक रेट सेट है, उसको लगता है कि मैं दो लाख से नीचे नहीं जाना चाहता, मैं अपना मार्केट रेट नहीं खराब करना चाहता। अब सामने वाला कह रहा है कि भाई मेरे, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता। तो आपने कंसेशन क्या दे दिया? आपने कहा ठीक है मैं आपको पॉडकास्ट के साथ में पाँच रील्स भी दे दूंगा। अब बंदा कह रहा है नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, तो आपने कहा पांच रील के साथ मैं आपको दो क्लिप्स भी दे दूंगा।
नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, चलो ऐसा करते हैं बीस हज़ार रुपये कम कर देते हैं और जितनी सेल आएगी उसका मैं, मैं रेवेन्यू शेयरिंग के ऊपर काम कर लेते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास में एक टीयर लेवल पे कंसेशन है जिसको धीरे धीरे करके अनलॉक कर रहे हैं, सीधा नहीं बोल रहे हैं कि सीधा कर रहे हैं। अब सेल्स के अंदर कुछ और टेक्निक्स है, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि अगर आपके टीयर कंसेशंस है ना, तो अगर आप सामने वाले को वैसी कॉम्प्लीमेंट्री देते तो मज़ा आता है। जैसे आपको एग्जांपल देने की कोशिश करता हूँ, हमने अपना किसी का कोर्स बेचा, वो कोर्स मान के चलते हैं बीस हज़ार रुपये का था, उस बीस हज़ार के अंदर आपको एक्स वाई जेड चीज़ें मिलनी थी। अब मान लो हमने कोई और ऑफर निकाला जिसके अंदर हम और चीज़ें बोनस में दे रहे हैं, तो हम क्या करते हैं उन लोगों को भी दे देते हैं। ये मेरा एथिकल मान सकते हो तरीका है कि मैं ऐसा कर देता हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो अगर मान लो वन टू थ्री टीयर पे चीज़ें मिलनी थी, अगर आपने पहले ले लिया तो आपको वन तक ही मिलेगा, फिर अगर आपने कुछ और किया तो टू मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो अगर मेरे को टू थ्री देनी है, सी आफ्टर सेल्स में टू थ्री दे देता हूँ मैं। इससे आफ्टर सेल्स सर्विस इंप्रूव होती है, जिसकी वजह से रिपीटेबिलिटी आती है और रेफरल्स बढ़ते हैं। अगेन ये सेल्स का पार्ट है, बट कंसेशनल अगर बात करके चले तो इसके अंदर आप टीयर में भी खेल सकते हैं, जहाँ पर पहले लेवल पे कुछ कंसेशन दो, नई बात बनती तो कुछ और दे दो, नई बात बनती तो कुछ और दे दो। और ज़रूरी नहीं है कि डिस्काउंट ही देना है, परसेंटेज डिस्काउंट, आप कुछ ऐसी चीज़ इन रिटर्न दे सकते हो जिसकी शायद आपके लिए वैल्यू नहीं है, सामने के वाले के लिए बहुत वैल्यू है। कंसेशन से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पता क्या होती है? रेसिप्रोकेसिटी क्रिएट होती है। आपने सामने वाले का भला किया, वो आपका भला करेगा। मैं बहुत सारा पेड कंटेंट कैटेगरी का फ्री कंटेंट कर रहा हूँ, जैसे हमने एक कोर्स फ्री कर दिया, हमने अपना एक चैट जीपीटी का कोर्स फ्री कर रखा है, हमने क्लाउड किचन के ऊपर वीडियो पूरी पूरी फ्री कर रखी है, अमेजॉन के ऊपर पूरी वीडियो फ्री कर रखी है। तो ये सुपर लॉन्ग कंटेंट फ्री क्यों निकाल रहा हूँ? मैं तो इसका कोर्स बना के बेच सकता था, पैसा कमा सकता था, बट सिंपल सी बात, मुझे लगता है यहाँ पर रेसिप्रोकेसिटी काम आएगी। आपका भला किया, आप मेरा भला करोगे, वीडियो लाइक करोगे, कमेंट करोगे, बंदों को शेयर करोगे, कल को आपकी लाइफ में कोई बड़ा चेंज आएगा तो आप ज़रूर आगे वीडियो में कमेंट करोगे, या फिर आपके दिमाग में मेरे लिए ट्रस्ट थोड़ा और बेटर हो जाएगा। अब साइकोलॉजी की बात करके चले तो एक और प्रिंसिपल है, वो है साइलेंस। सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, मज़ा आता है मतलब ना, कुछ बोल के छोड़ दो, ठीक है। अगर आपको लगता है डील नहीं हो रही है, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, बहुत लड़ाई झगड़े हो रहे हो, ठीक है, मैं कह रहा हूँ कि इतने रुपये में, आप कह रहे हो इतने रुपये में, इतने रुपये में, तो आपका ये रेट है, उसके बाद चुप हो जाओ, छोड़ दो, बस यही दे सकता हूँ सर मैं। जैसी साइलेंस क्रिएट होगा, ऑकवर्डनेस क्रिएट होगी, अपने आप ही कॉन्वर्सेशन शुरू हो जाएगी, आप कंट्रोलिंग पावर बन जाओगे। देखो साइलेंस के तीन लॉजिक आ रहे हैं। सबसे पहली चीज़, हमने कोई ऑफर दिया और चुप हो गए, उसको सोचने का मौका दिया, उसके ऊपर एक्ट किया उसने। साइलेंस के अंदर अगर आप चुप बैठे हो, सामने वाले की बात सुन रहे हो, दिस मीन्स आप उस पर ट्रस्ट कर रहे हो।
वो आपको समझेगा आप एम्पैथिक हो, जिसकी वजह से ट्रस्ट गेन होता हुआ दिखाई देगा। तीसरी चीज़, अगर आप साइलेंस के ऊपर ध्यान देते हो तो आप ओवर टॉकिंग को अवॉइड कर देते हो। कई बार लोग बस बोलने में बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं। देखो, ऑल दो मुझे लगता है नेगोशिएशन प्रोसेस की स्टार्टिंग के अंदर ही आपको पता होना चाहिए कि भाई क्या चीज़ें कॉन्फिडेंशियल है, क्या चीज़ें कॉन्फिडेंशियल नहीं है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब बात करते हैं, दोस्ती यारी हो जाती है, सब कुछ उतारने लग जाते हैं। तो वो टू मच टॉकिंग के चक्कर में अपने बहुत सारे ट्रेड Secrets भी खोल देते हैं, जिसकी वजह से बाद में वो चीज़ उनको बैकफायर करती है। साइकोलॉजी के अंदर एक और टेक्निक आती है जिसको प्राइमिंग कहते हैं। प्राइमिंग स्मार्ट टेक्निक है, जहाँ पर आप क्या कर रहे हो, अपने शब्दों के अंदर ना ऐसे ऐसे वर्ड्स डाल रहे हो जिससे कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली उसके दिमाग में कुछ इमोशन क्रिएट हो रहा है। मुझे हमेशा से लगता है अगर आप पॉजिटिव बातें ज़्यादा करते हो ना तो अपने आप पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है। अगर आप पॉजिटिव बातें नहीं करते, नेगेटिव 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 ज़्यादा करते हो तो नेगेटिव एनवायरनमेंट क्रिएट होने लग जाता है। फिर वो अपने आप नेगेटिव डायरेक्शन में चीज़ें जाती है। अगेन जो मैं बातें बोल रहा हूँ ना, जब आप एग्जीक्यूट करोगे तो आपको धीरे धीरे करके ये सारी बातें समझ में आएगी। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको वीडियो शायद दो तीन चार बार भी देखनी पड़े। अब बात करते हैं ऐसे केसेस के बारे में जो कि नेगोशिएशन के बीच में आपके साथ में हो सकते हैं और ये पार्ट ऑफ द गेम है। सबसे पहली चीज़ क्या हो सकती है, सामने वाला अड़ गया है, भाई नहीं मैं तो ऐसे ही करूँगा, ऐसे ही होगा जी, नहीं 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 नहीं। जैसे आपकी आपने देखा होगा मम्मी लोगों को, नहीं नहीं इतने में ही होगा, इतने में ही होगा, इतने में होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, ये, ये अड़ के बैठ जाते हैं। अब मम्मियों से तो कोई बहस नहीं कर सकता, बट business के अंदर क्या किया जाए इस कंडीशन के अंदर, डाइवर्ट द कॉन्वर्जेशन. उसकी चीज़ के बारे में बात ही मत करो। आपको नहीं हो सकता छोड़ो सर, कोई दिक्कत नहीं है, आप बताओ और क्या और क्या कर सकते हैं हम आपके लिए, ये बताओ। ये नहीं कर सकते कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी प्रॉब्लम बताओ, आप सॉल्व क्या करना चाहते हो उसके बारे में बात करते हो। तो प्रॉब्लम के अराउंड बात करने लग जाओ, धीरे धीरे बातें कहीं और डाइवर्ट करना शुरू कर दो। जब कोई अड़ रहा है ना, वो इसलिए अड़ रहा है क्योंकि वो आप इमोशनली ट्रस्ट नहीं कर रहा है। तो अब आप बातों को डाइवर्ट करके कहीं और लेके जाओगे, धीरे धीरे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, तो आपकी बातें सुनने लग जाएगा। फिर आप एक बीच का रास्ता निकाल सकते हो। अब इसके अंदर एक और चीज़ बता दूँ, कई बार पता क्या होता है, बातचीत चल रही है, सामने वाला अड़ गया, आपका भी मन कर रहा है भाई बहस करने का, पर एक रूल है, आपको हमेशा पेशेंट रहना है, शांत रहना है, ठीक है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक ब्रेक ले सकते हो। चलो चाय पीते हैं ना, फिर देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना। चाय कॉफ़ी लोगे, ये लोगे, वो लोगे, आपको दिखाता हूँ मैं। तो बात को घुमा दो। जो बात पहले, एक तरीका तो ये था कि हम बात को लेके जा रहे हैं उसकी प्रॉब्लम की तरफ, दूसरा हम एक तरह का ब्रेक ले रहे हैं जहाँ पर अपना माइंड रीसेट कर रहे हैं। दोनों का वही सेम रोल है कि हम सामने वाले को ऑफ कॉन्वर्जेशन लेके जा रहे हैं ताकि वो हम पे ज़्यादा ट्रस्ट कर पाए। अब हाइपोथेटिकली मान के चलते हैं बंदा फिर भी मान के राजी नहीं है, एक तरीका तो ये है उसको करना ही नहीं है, नहीं करना तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा एक ऑल्टरनेटिव है, आप मीडिएटर को ला सकते हो। बहुत सारे बिजनेसेस के अंदर मीडिएटर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मीडिएटर मतलब एक ऐसा बंदा जो आपको भी जानता है, दूसरे को भी जानता है, वो सारी की सारी बात करवा रहा है। मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी का जब पार्टीशन हुआ था, सारी प्रॉपर्टी बटी थी, तो मीडिएटर कौन था? उनकी मदर, क्योंकि दोनों उन पे ट्रस्ट करते थे और उन्होंने सब कुछ किया कंट्रोल। अगर दोनों आपस में करते तो कहानी कुछ और जा सकती थी।
तो चलिए हम आ रहे हैं कोर्स के आखिरी चैप्टर की तरफ, जो है कल्चरल और एथिकल इफेक्ट्स ऑन negotiation. अब सिंपल सी बात, पता क्या होता है, हर जगह अलग है, वहाँ के लोग अलग तरीके से जीते हैं, अलग तरीके से बोलते हैं, अलग तरीके की बातें करते हैं। तो ज़रूरी नहीं है, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई तू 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 करके बात करता है, या अश्नीर ग्रोवर को भी हमेशा लोग बोलते हैं कि वो बदतमीजी से बोलता है, ऐसा बोलता है। ये दिल्ली की टोन है भाई, लोग ऐसे बात करते हैं, दिल्ली के अंदर ये चलता है। वो देखिए ना बैंड बाजा बारात, जो प्योर दिल्ली वाले ना, जो दिल्ली के अंदर बैठ गए हैं, वो ऐसे ही है। तो इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर हम जैसे लोग कहीं और जा रहे हैं तो हमको एथिकली सही नहीं माना जाएगा। सिमिलरली मुझे पर्सनली डायरेक्ट बातें करना पसंद है। मैं पंजाबी हूँ और मेरे एथिकली हमेशा देखा है कि सीधी डायरेक्ट मुंह पे बातें करो, घुमा फिरा के बात मत करो। कई कई जगहों के ऊपर घुमा फिरा के बात करना ही अच्छा लगता है। वो कहते हैं डायरेक्ट बोल दिया, वही बदतमीज़ है, वही तो सीधा बोल देता है। तो हर जगह के अंदर कम्युनिकेशन स्टाइल अलग होता है, कहीं पे डायरेक्ट होता है, कहीं पे इनडायरेक्ट होता है। हर जगह के अंदर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस भी अलग होता है। कई लोग फास्ट लेना पसंद करते हैं, कई लोग स्लो लेना पसंद करते हैं, कई लोग इमोशन लेड ज़्यादा लेना पसंद करते हैं, कोई लोग डेटा बेस ज़्यादा लेना पसंद करते हैं। कई काम के अंदर एथिक्स को मेजर प्रायोरिटी दी जाती है, कई जगहों के ऊपर business टर्म्स को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। तो यहाँ पे आपको कल्चर और एथिक्स के ऊपर लेक्चर नहीं दूंगा, पर मुझे ऐसा लगता है आपको जहाँ पर भी नेगोशिएट करना है, जिस बंदे से करना है, तो आप जब रिसर्च कर रहे हो तो उनकी कल्चरल रिसर्च करो। अगर आपको लगता है कि वो गुजराती है, गुजरात से आया है, आप थोड़ा आर एन डी करो, इंस्टाग्राम देख लो, उनका फेसबुक देख लो, लाइक्स देख लो, थोड़ा रिसर्च कर लो उनको क्या खाने में पसंद आ सकता है, उसके हिसाब से अगर आप उनको सर्व भी करते हो ना, उससे भी एज हो जाता है। कई बार क्या होता है, बंदा गुजराती है बट उसको गुजरात का खाना नहीं पसंद है, आपने वही ढोकला वोकला रख दिया और बंदा कह रहा भाई क्या चल रहा है। तो क्या होता है, एक छोटा सा खाना रखना, एक छोटी सी प्लेट रखना, कोल्ड ड्रिंक रखना, वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर ऐड कर देता है आपकी डील के अंदर। तो सिंपल सी बात, जिस भी बंदे से डील कर रहे हो अपनी कल्चरल अवेयरनेस को बढ़ाओ। अच्छे सेल्समैन, अच्छे नेगोशिएटर वही होते हैं जिनको कल्चरल अवेयरनेस होती है। और आप शॉक हो जाओगे जब आप इसको रिसर्च करोगे ना, या फिर मुझे पर्सनली लगता है हर बंद, हर बार मैं बोलता हूँ कि भाई बंदे को कॉलेज जाना चाहिए, ड्रॉप आउट नहीं करना चाहिए। मुझे लगता है कि उससे ना कल्चरली जो चीज़ें सीखते हो ना वो बहुत अलग होती है। मैंने देहरादून से इंजीनियरिंग करी तो मेरे पास में लोग आ रहे थे जो पहाड़ साइड से भी थे, जो प्लेन साइड से भी थे, जो बीच साइड से भी थे, जो साउथ साइड से भी थे, जो कि ईस्ट साइड से भी थे, हर जगह के लोग आ रहे थे, हर जगह के अलग अलग कल्चर थे।
बहुत सारे लोग बहुत एथिक्स के ऊपर रहते थे कि भाई मेरे लिए प्रतिष्ठा ही सब कुछ है, सच इज सच, चाहे कुछ भी हो जाए, किसी का नुकसान हो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर जो सच है वही सच रहेगा, मैं हमेशा सच का ही साथ दूंगा। कई लोग कहते हैं भाई सच तो चेंज हो सकता है, टर्म्स अपने हिसाब से होनी चाहिए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि दोनों माइंडसेट गलत है, दोनों माइंडसेट सही है, आपको सामने वाले को समझना है कि उसको कौन सा माइंडसेट चाहिए। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मैंने अपनी पूरी कोशिश करी है आपको इन डेप्थ नेगोशिएशन सिखा सकूँ, जितनी टेक्निक्स है, जितनी भी प्रिंसिपल्स है, वो सारी चीज़ें बता सकूँ। आप प्रैक्टिकली उसको अप्लाई करो, धीरे-धीरे अपनी लाइफ के अंदर चेंजेस करो। मैंने आपको बताया है कि नेगोशिएशंस कितने तरीके के होते हैं, विन विन होता है, विन लूज़ होता है। मेरा मानना है विन विन होना चाहिए। अगर आप विन विन का पालन करते हो तो आपके लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनते हैं। नेगोशिएशन से पहले हमेशा रिसर्च करके जाओ हर लेवल के ऊपर। आप business पॉइंट ऑफ व्यू से बात करके चलो, उनके कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करके चलो, एथिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करके चलो, उनके पास रिकॉर्ड की बात करके चलो। अगर आप करके जाते हो तो आपको एक एज मिलता है। नेगोशिएशन से पहले ही आपके पास में आपका बांटना क्लियर होना चाहिए। जब आप नेगोशिएशन करने के लिए जाओ तो सबसे पहले अपना एंकर फेंकने की कोशिश करो। मैंने आपको body language techniques बताई है, किस तरीके से आपको body language का यूज़ करना है। मैंने आपको साइकोलॉजिकल टेक्निक्स बताई है, मैंने आपको इमोशनल टेक्निक्स बताई है। सबका पालन करो और एक अच्छे नेगोशिएटर बनो। तो चलिए, all the best, God bless you. तो इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर करो जितने लोगों तक कर सकते हो, सब लोगों का भला होना चाहिए। बाय, गुड नाइट, शब खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। दुआ में याद रखना, प्रेयर्स में याद रखना। जब भी भगवान का नाम लो, मेरे बारे में भी थोड़ा सा सोच लेना।